आप सभी भक्तों को जय श्री कल्कि भगवान की, जय कल्कि, जय जगतपते, पद्मापति, जय रमापते। देखिए, आज एक प्रश्न आया है और ये भैया कहते हैं कि मैं प्रोफेशनली टीचर हूँ, शिक्षक हूँ और मुझे एक छात्रा ने प्रपोज़ किया है और आगे ये लिखते हैं कि मैं बड़ी दुविधा में हूँ, मैं क्या करूँ और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। मैं धार्मिक भी हूँ और मेरे लिए कोई उपाय बताएँ जिससे मैं इस परेशानी से निकल पाऊँ। ठीक है। देखिए, बड़ा प्रश्न बड़ा विचित्र है, लेकिन बहुत ही विकट प्रश्न है। इसके समाधान के लिए मैं देखिए, सबसे पहले हम समझते हैं कि आज जिस प्रकार की जो शिक्षा चल रही है, उस शिक्षा में तीन प्रकार की शिक्षा होती है हमारी। देखिए, एक चरित्र की शिक्षा होती है और दूसरी जो होती है वो सोल, आत्मा की शिक्षा होती है और तीसरी जो शिक्षा होती है वो हमारी व्यवसाय पर्पस पे होती है, काम धंधे और जॉब पर्पस पे होती है। तो आज जो है ना दो, ये दो नहीं शिक्षा हो रही हैं, एक शिक्षा बस हो रही है समाज में, जॉब, एजुकेशन और केवल जॉब पाने के लिए, जॉब पाने के लिए। ठीक है, आत्मा वाली शिक्षा गई, भगवत गीता पढ़ाई नहीं जा रही कहीं, भगवत गीता का अनुसरण नहीं कर रहा है, समाज में भी नहीं हो रहा है। ठीक है, तो इसलिए और चर और मतलब पथ भ्रष्ट हैं हमारे समाज के युवा और चरित्र वाली शिक्षा नहीं हो रही है। चरित्र वाली जो स्वामी विवेकानंद जैसे चरित्र को पढ़ाना, रामकृष्ण परमहंस जी के चरित्र को पढ़ाना जितने भी है, तो ये सब बंद है। तो इसलिए ये हमारी परेशानी हो रही है। अब देखिए, यहाँ पे जो छात्रा हैं उन्होंने कहा है, आपको प्रपोज़ किया है, तो यहाँ पे जो मेरा ज्ञान कहता है आपको मना करना है। क्यों? क्योंकि आप शिक्षक हैं और आप गुरु हैं और माता-पिता से भी बड़ा दर्जा है आपका और माता-पिता के समान ही हैं आप, तो उनको मना करें और उनसे बोलें कि देखिए, एक मतलब फ़ीमेल और मेल का अपोजिट मतलब जो अट्रैक्शन होना स्वाभाविक सी बात है। बिल्कुल, जो आकर्षण है, जो आकर्षण होना वो स्वाभाविक सी बात है, स्वाभाविक सी बात है। लड़की का लड़के के प्रति होगा और लड़के का लड़के के प्रति होगा, आकर्षण होगा, बिल्कुल स्वाभाविक सी बात है, क्योंकि ये दृष्टि ऐसी चल रही है। इसमें आपको कौन बचाता है? आपके संस्कार बचाते हैं। जैसे आपने अभी प्रश्न किया कि मैं बड़ी दुविधा में हूँ, मैं धार्मिक भी हूँ, तो यहाँ पे आप धार्मिक हैं तब तो आप अपना ये प्रश्न रख रहे हैं, मुझे अपनी परेशानी साझा कर रहे हैं। अगर आप धार्मिक नहीं होते, आपके जो संस्कार प्रबल नहीं होते, तो आप फिर उन छात्रा से बोलते ठीक है, एक्सेप्ट करते, और जो जनरली होता है रिलेशन बनाने के बाद जो भी काम वो आप करते और फिर उसके बाद अंततः कुछ नहीं होता, है ना। तो ये जो जनरली आजकल हो रहा है समाज में, मेकिंग रिलेशन और आफ्टर उसके बाद जो भी चीज़ें होती हैं वो पूरी होती हैं। तो लेकिन आपको वहाँ पे आपके संस्कार रोक रहे हैं, क्योंकि आपने वो चीज़ बचपन में धारण कर ली थी। लेकिन आज जो समाज में पथभ्रष्ट हो गए हैं, संस्कार वाली शिक्षा, सोल वाली, जो आत्मा वाली, जो हमारी आत्मा परमात्मा से जोड़ती है, भगवत गीता। तो इस प्रकार से हमको चीज़ें बहुत ज़्यादा समझने की ज़रूरत है। तो आप उनको ना करें, उनको मना करें, आप उनको बोलें कि ये नहीं हो पाएगा क्योंकि आप शिक्षक हैं एक और वो एक छात्रा हैं और आप धर्म को पकड़े हैं और ये यहाँ पे जो है एक अपोजिट जेंडर, जो एक आकर्षण है, आकर्षण खींच रहा है उनको। अगर उनके संस्कार भी वैसे ही हो जाएं, कैसे, एक चरित्र वाले और एक आत्मा वाले और एक धार्मिक वाले, तो वो फिर इस चीज़ को आगे नहीं बढ़ेंगे, बिल्कुल बढ़ेंगी जिस जिस प्रकार से उन्होंने आपको प्रपोज़ किया। तो उनकी गलती नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, और उन्होंने जो कहा वो उनकी बिल्कुल गलती नहीं है। जो चीज़ चल रही है आजकल सामाजिक तौर पर जो हो रही है, इसी प्रकार से आकर्षण हो जाता है और मेकिंग रिलेशन होता है और संबंध बनते हैं और शादी हो जाती है, सब हो जाता है। लेकिन अगर आपकी जो अंदर एक उत्कंठा है कि ये क्या गलत है क्या, तो ये गलत ही है, वाकई में बिल्कुल गलत है। आप एक शिक्षक हैं और आपका जो कर्तव्य है वो बच्चों को शिक्षा देना, सदमार्ग पर चलना, उनके लिए एक गुरु बनाना। सबसे पहला आपका काम है उनको भी गुरु बनाना, उनको उनको बच्चे नहीं बनाना है, उनको गुरु बनाना है। तो आप जो गुरु हैं तो आप भी उनको ऐसी शिक्षा देंगे तो वो कल कोई अगर गलत कर रहा होगा तो वो भी अच्छी एक शिक्षा देंगे। तो मेरा यही आपसे अनुरोध है कि समाज में जो आज हमारी चरित्र वाली शिक्षा नहीं है और जो आत्मा वाली शिक्षा नहीं है, ये दो भ्रष्ट हो गए। इसी कारण हमारा पूरा समाज पथभ्रष्ट हो गया है और किसी न किसी के रिलेशन कहीं ना कहीं बन रहे हैं, कहीं ना कहीं चल रहा है, किसी न किसी लोगों में ये अपने आप में समाये हुए हैं, वासनाओं में समाये हुए हैं और सिर्फ कामनी मतलब रिलेशन पे ज़्यादा फोकस होता है, वहाँ पे धर्म मैटर नहीं करता, रिलेशन मैटर नहीं करता कि टीचर और स्टूडेंट का वहाँ मैटर नहीं कर रहा। तो ये इसीलिए हो रहा है ये सब। तो इसमें आप अपना कंट्रीब्यूशन ये दे सकते हैं कि उनको मार्गदर्शन दें, इस प्रकार से समझाएं तो वाकई में उन छात्रा है उनको समझ में आएगी ये बातें। और मैं तो जाते जाते मैं यही कहूँगा कि आप उनको हेल्दी वे में और बड़े अच्छे तरीके से उनको समझाएं, उनको इस तरीके से समझाएं कि देखो स्वामी विवेकानंद को ऑफ़र आया था जब वो यूएसए में थे तो उनको भी एक जन ने ऑफ़र दिया था, तो उनने बोला था कि मैं आपसे शादी नहीं कर सकता लेकिन मैं आपका बच्चा बन सकता हूँ, तो आप उसी रूप में बच्चे के रूप में मुझे स्वीकार करिए। तो इस तरीके से, क्योंकि स्वामी विवेकानंद के जो संस्कार थे वो प्रबल थे, वो उच्च कोटि के थे, क्योंकि उनने चरित्र की शिक्षा ली थी रामकृष्ण परमहंस जी से, आत्मा की शिक्षा ली थी रामकृष्ण परमहंस जी से, और सामाजिक जो काम है जो चलते हैं व्यवसाय, उनकी भी शिक्षा उनके पास थी बिल्कुल, इसलिए वो उनके चरित्र प्रबल थे और आपके भी वैसे ही प्रबल हैं, इसलिए आप पूछ रहे हैं अपना जो प्रश्न है वो रख रहे हैं। तो इसीलिए जो हमारे समाज में आज संस्कार नहीं है चरित्र वाले और जो आत्मा वाले, जो आत्मा का जो ज्ञान होता है, जो भगवत गीता है जो उसमें है, उसमें जो ज्ञान है, इसीलिए हमारे जो समाज पथभ्रष्ट होके आज बहुत मतलब बेकार तरीके के काम हो रहे हैं, मतलब जो काम हो रहे हैं वो उनमें हमारी जनरेशन लिप्त है और उसमें ही समाई हुई है। तो हमको यहाँ पर ये चीज़ें जानना ज़रूरी है, है ना, कि हमारे कॉलेज में और स्कूल्स में और कहीं भी संस्था में चरित्र की शिक्षा नहीं है, आत्मा की शिक्षा नहीं है, तो वहाँ पर शुरू की जाए तो एक समाज एक सही डायरेक्शन पर आ सकता है और आएगा। बिल्कुल बच्चे समझेंगे, धर्म को समझेंगे, उनका कर्तव्य समझेंगे। बिल्कुल टीचर अपने धर्म को समझेंगे, टीचर अपने कर्तव्य को समझेंगे। कॉलेज में ये चीज़ें होनी चाहिए। हमारी देखिए समाज की शिक्षा जो है एक जॉब पाने की, प्राप्त करने की, वही आज हमारे स्कूल में पढ़ाया जा रहा है, है ना। वही सब चीज़ें हैं। ना स्कूल में चरित्र की शिक्षा है, ना कॉलेज में चरित्र की शिक्षा है, ना स्कूल में जो आत्मा की शिक्षा है भगवत गीता वाली, भगवान प्राप्ति वाली, वो भी नहीं है, और ना ही वो कॉलेज में है। इसीलिए ये समाज पथभ्रष्ट है, लोग दुराचारी बन रहे हैं, लोग जो है आरोपी बन रहे हैं, बिल्कुल इसी कारण है। तो जब जो ज्ञान आएगा उसका व्यक्ति अनुसरण करेंगे तो उस ऑटोमेटिक उस मार्ग पर भी चलेंगे, तो समाज एक सही डायरेक्शन पर आएगा, सही एक रास्ते पर आएगा। तो आज की जो शिक्षा है वो केवल पैसे कमाने वाली, काम धंधे वाली है ना, एक इंजीनियर्स बनाने वाली, एक रोबोट बनाने वाली, वो ही एक शिक्षा रह गई है। तो बिना मनुष्य मनुष्य में ये जो रहते हैं चरित्र, और चरित्र के साथ साथ जो आत्मा की शिक्षा होती है, जो आत्मा की शिक्षा मतलब जो हमारी आत्मा, मतलब ये है कि जो आज की शिक्षा है उसमें आत्मा को मानते ही नहीं है, भगवान को मानते ही नहीं है, आत्मा महात्मा कुछ नहीं होती। फिर दूसरा, चरित्र फेल कर दिया, चरित्र को बर्बाद कर दिया आज की शिक्षा ने। आज की शिक्षा केवल काम पर फोकस करती है, कर्म करो, काम करो। अरे कर्म में भी क्या करो, कर्म में क्या करो, कर्म में भी अपने अच्छे कर्म करो, अपने ये लोक भी बनाओ और परलोक भी बनाओ, भगवान से संबंध भी बनाओ, कर्म ये करो। अब उसमें केवल कर्म करो बोलते हैं, कर्म कौन से करें ये नहीं बोलते हैं। इसलिए तो हमारा समाज पथभ्रष्ट है। जो रिलेशन नहीं बनने थे वो रिलेशन भी बन रहे हैं, इसलिए पूरा जो जनरेशन है वो भी ख़राब हो रही है। हाँ, यही तो इसका कारण है। तो जो शिक्षा है, माता पिता से मैं ये कहूँगा, स्कूल में तो जो हो रहा है ठीक है, आप घर में शिक्षा दें बच्चों को, भगवत गीता से जोड़ें, पढ़ाएँ, अच्छे अच्छे चरित्र वाले जो व्यक्ति हैं उन, उनको पढ़ाएँ, है ना, रामकृष्ण परमहंस जी को, स्वामी विवेकानंद जी को, है ना, जो भी जितने हमारे इतिहास में हुए हैं, थोड़ा भक्ति से जोड़ें हमारे यंगस्टर्स को। तो जो इस प्रकार के प्रपोज़ किया है ना उन छात्रा ने टीचर को, वो नहीं करेंगे, नहीं तो हमारा समाज पथभ्रष्ट होगा और ऐसी पतन की ओर जाएगा। और समाज तो जा रहा है पतन की ओर, वास्तव में वो आत्मा पतन की ओर जा रही है। उस आत्मा की वृद्धि और उन्नति में बहुत कम चांसेस हैं। बिल्कुल, अगर कोई टीचर एक्सेप्ट करता है तो फिर वो अपना धर्म भटक गया, वो अपने धर्म से विमुख हो गया, वो पाप की श्रेणी में आ गया। बिल्कुल, भगवान की अदालत में, भगवान के जो नियम कायदे कानून है उनके अनुसार, तो उसको मना करना ही एक सर्वप्रथम एक उच्च आंसर है, उच्च स्तर का कहने का एक जवाब है।
तो बाकी जाते जाते मैं यही कहूँगा कि आत्मा की जो शिक्षा है भगवत गीता वो करते रहें, चरित्र की जो शिक्षा है वो भी लेते रहें, तो आप प्रबल रहेंगे, आप कहीं भी परास्त नहीं हो सकते। आपको जो माया और जो संसारिक जो कलयुगी माया है, जो कलयुगी दूषित माया है, वो आपको नहीं खींचेगी। और आज के लिए इतना ही। जय श्री कल्कि भगवान की।